अभिनंदन है जी सभी का KRISHAV ART channel पर। आज हम आपको सिल्क पेंट करना बताएँगे कि कैसे सिल्क के suit पर पेंट किया जाता है। और ये जो आप देख रहे हैं ये गुट्टा है, ये वाइट कलर, सिल, सिल्वर कलर और गोल्डन कलर में आता है। और इसी के साथ हम आपको कलर भी दिखाएँगे कि कौन से कलर हम यूज़ करेंगे। और इसकी नोज़ल बहुत पतली होती है, इससे बहुत अच्छा और बारीक आउटलाइन होती है। ये हमारे कलर हैं, ये वायलेट कलर है जो आप देख रहे हैं, इसके नंबर भी दिए हुए हैं और टेन नंबर है इसका। और ये इसका जो ये फ्रांस की जो है, फ्रांस में बनते हैं ये, आ, हमारे इंडिया में नहीं बनते। और ये आपको बुक स्टोर से मिल जाएँगे, जो बड़ी बुक स्टोर है आपके शहर में, और ऑनलाइन भी मिल सकते हैं। ये एक जो है इसका प्राइस साढ़े तीन सौ है। हम आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल देंगे, वहाँ से आप मंगवा सकते हैं इसको। और ये हमें हम वाइट कुट्टा के साथ इसकी आउटलाइन करके दिखाएँगे आपको कि कैसे सिल्क के जो कपड़ा है उसके ऊपर सिल्क पेंट जब हम करते हैं तो उससे पहले हम आउटलाइन की जाती है, ताकि जो सिल्क के कलर हैं वो बहुत पतले होते हैं पानी की तरह और वो बाहर की तरफ कपड़े पे फैल ना सके, इसलिए इसके इसमें आउटलाइन की जाती है ताकि जो कलर हम बीच में करें वो बाहर आउटलाइन से बाहर ना जाए। हम इसके वाइट जो गुट्टा लगा रहे हैं इसके बीच बीच में ही कलर रहे, इसलिए हम ये आउटलाइन करते हैं। और सिल्क के सभी कपड़ों पर आउटलाइन की जाती है पहले और फिर उसमें कलर फिल किया जाता है। पहले हमने आउटलाइन कर लेनी है और फिर उसके बाद उसे सूखने देना है, आधा घंटा या पंद्रह बीस मिनट सूखने देना है। वो मौसम के अकॉर्डिंग आप उस पर जो है देख सकते हैं कि सूखा या नहीं सूखा। जब आपका जो गुट्टा है वो सूख जाए तब ही आपने उसके ऊपर जो कलर है फिल करने हैं और गीले में फिल नहीं करने हैं। अगर आप गीले में फिल करेंगे तो आपके जो कलर हैं वो कपड़े की बाहर वाली साइड, आउटलाइन के बाहर वाली साइड फैल सकते हैं। और हमने इसमें दो कलर लिए हैं, एक लाइट ब्लू कलर लिया है और एक वायलेट कलर लिया है। और उस पर हम कोई भी ब्रश ले सकते हैं आप, चाहे वो राउंड ब्रश हो चाहे वो फ्लैट ब्रश हो, उसके साथ आप इसकी बीच में कलर फिल कर सकते हैं। जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं कि हमने लाइट और वायलेट कलर लिया है, लाइट ब्लू, और उसके साथ हमने ये जो कलर है बीच में फिल कर देना है। और जब जब भी आप कलर को फिल करें तो जो गुट्टे वाली साइड है, बाहर वाली साइड है यानी कि उसमें कलर ब्रश में बिल्कुल नामात्र ही लगाएँ ताकि वो बाहर की तरफ़ फैल ना सके। और जैसे कि हम, हमारा कलर भी थोड़ा सा फैल गया है बाहर की तरफ़, इसका ख्याल रखना है हमने कि बाहर की साइड कलर ना फैले। और जो गुट्टा हमने लगाया है वो जो है वो कहीं से भी जैसे हमने आउटलाइन की है वो कहीं से भी उसकी जो शेप है वो एक दूसरे से मिलनी चाहिए ताकि अगर आप उसमें गैप गैप रख देंगे तो वहाँ से कलर आपका फिल बाहर की तरफ़ हो सकता है। इसलिए हमने ध्यान रखना है कि थोड़ा बहुत कलर तो बाहर चला भी जाता है, पर ज़्यादा कलर नहीं जाना चाहिए ताकि हमारा जो डिज़ाइन है वो ख़राब हो जाए। इसी तरह से हमने दो कलर लेके ये आउट बीच में फिल किया है। और आपने ये ख्याल रखना है कि जो कलर हैं वो ये वाइट कपड़ा कपड़ा हो या लाइट कलर के कपड़े पर ही आप जो है सिल्क पेंट कर सकते हैं। अगर आपका कपड़ा थोड़ा डार्क है तो आप उस पर उससे भी ज़्यादा डार्क कलर के जो है वो डिज़ाइन कलर डाल सकते हैं। जैसे हमने ये फ्रोजी कलर का कपड़ा था हमारा सिल्क का, हमने इसमें डार्क यानी कि वायलेट और ब्लू कलर से हमने इस, इसमें दोनों कलरों को मिक्स करके हमने शेडिंग इसमें मिक्सिंग की है। और इस तरह से हम, इसके बाद हम गुट्टा लगाएँगे ताकि जो रेशे हैं पत्ती के बीच में वो हम आपको बनाकर दिखा सकें। इस तरह हमने जहाँ जहाँ पत्तियाँ बाहर की तरफ़ बढ़ी हुई हैं वहाँ वहाँ हमने एक लंबी लाइन खींच लेनी है और इसी तरह से दूसरी तरफ़ भी खींच लेनी है और हमने रेशे बना देने हैं जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। और ये जो डिज़ाइन है, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं या हमें कोई कमेंट करता है तो वो पूछते हैं कि आप डिज़ाइन कहाँ से लाते हैं या किसी किताब से लाते हैं। मगर हम आपको बता देना चाहते हैं ये हमने जो अंगूर का पत्ता था उससे हमने उस उस, उसको हमने देख के ये डिज़ाइन बनाया था अंगूर के पत्ते को। आप किसी भी पीपल का पत्ता या कोई भी डिज़ाइन ले सकते हैं, फूलों वाला डिज़ाइन भी आप ड्रॉ कर सकते हैं, उससे आप बना सकते हैं। और हमारी जो ज़्यादातर हमारी जो पेंटिंग आपने अब तक देखी है वो हम खुद ही से जो है डिज़ाइन बनाते हैं। हम कहीं से कॉपी नहीं करते, ना ही किसी किताब से देखते हैं। और इसी तरह आपने सारा जो है डिज़ाइन वो कंप्लीट कर लेना है गुट्टे से आउटलाइन।
कर लेनी है। और इसके बाद हम आपको नमक वाली पेंटिंग भी सिखाएँ, सिखाएँगे कि कैसे आप नमक वाली पेंटिंग कर सकते हैं। और अगली वीडियो में हम आपको नमक वाली पेंटिंग भी करना बताएँगे। और इस तरह से हमारा डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो गया है। तो अच्छा लगा तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।